नमस्कार बच्चों, जैसा कि हमारा पूरक परीक्षा का रिज़ल्ट आने वाला है सप्लीमेंट्री का, तो उसका रिज़ल्ट हम अपने मोबाइल पे कैसे देखेंगे ये पूरी जानकारी इस वीडियो पे देखेंगे। इस पे इसमें हम सबसे पहले क्या करेंगे, क्रोम ब्राउज़र या गूगल पे जाके वहाँ पे सर्च करेंगे। सर्च करेंगे क्या, M P B S E. जैसे ही ऐसे सर्च करेंगे, सर्च बार पे हम क्लिक करेंगे, तुरंत इसकी वेबसाइट खुल के आ जाएगी। इस पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारे सामने माध्यमिक शिक्षा मंडल का एक होम पेज खुल के आ जाएगा। इस होम पेज पे हम नीचे जाएंगे, यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए हैं, एक शैक्षणिक है, दूसरा परीक्षा परिणाम, तीसरा विद्यार्थी सेवाएं। हमें परीक्षा परिणाम पर क्लिक करना है। जैसे ही हम परीक्षा परिणाम पे क्लिक करेंगे, हमारे सामने कुछ मतलब की खुल के आ जाएंगी। इसमें हम देखेंगे कि ये जो पूरे वेबसाइट दी हैं उन पे हमारे परीक्षा परिणाम ही दे दिए गए हैं। तो ऐसे ही हमारे एक यहाँ पे यहाँ पे क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ का सप्लीमेंट्री का एक रिजल्ट का एक की आ जाएंगी। जैसे ही हम उसे उन्हें देखेंगे, उसमें यदि हम बारहवीं के हैं तो बारहवीं के बच्चे जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे तो उनके सामने एक ऐसा पेज खुल के आ जाएगा ट्वेल्थ वाले। तो वो अपना यहाँ पे रोल नंबर डालेंगे और एप्लीकेशन नंबर डालेंगे। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे सबमिट पे, इस सबमिट पे क्लिक करेंगे तो तुरंत ही उनका रिजल्ट जो है उनकी स्क्रीन पे शो हो जाएगा। इसी तरह जैसे क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं, वो टेंथ वाले सप्लीमेंट्री पे क्लिक करके उनके सामने एक ऐसा पेज खुल के आएगा। तो वो जैसे ही इस पे देखेंगे तो वहाँ पे उन्हें लिखा मिलेगा enter your roll number, enter application number. ये दोनों जैसे ही वो फिल करेंगे, जैसे ही इन्हें भरेंगे और सबमिट पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे उनका रिजल्ट तुरंत उनकी स्क्रीन पे शो हो जाएगा। इस प्रकार वो दसवीं और बारहवीं के स्टूडेंट अपना रिजल्ट देख सकते हैं। वो रिजल्ट कहीं पे नहीं, यहाँ पे लिख के आएगा कि M P B S C H S C twelfth supplementary main examination result और M P B S C H S C class tenth main supplementary result, ये सब यहाँ पे लिख के आएंगे। अभी लिखा नहीं आ रहा है, जिस दिन हमारा रिजल्ट आएगा उस दिन यहाँ पे लिख के आ जाएंगे।